नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं अर्थ परिवर्तन की दिशाएं। ये पाठ अर्थ विज्ञान के अंतर्गत आता है और अर्थ विज्ञान bhasha vigyan का बड़ा ही महत्वपूर्ण अध्याय है। तो शुरू करते हैं। अर्थ परिवर्तन की दिशाएं। देखिए, अर्थ परिवर्तन की दिशाएं जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोगों को निम्नलिखित बिंदुओं को पढ़ना पड़ेगा, जैसे अर्थ परिवर्तन क्या होता है, इसके क्या-क्या उदाहरण हैं, अर्थ परिवर्तन की क्या-क्या दिशाएं हैं, जैसे अर्थ विस्तार, अर्थ संकोच और अर्थादेश। फिर अर्थ संकोच कैसे होता है समास के माध्यम से, उपसर्ग के माध्यम से, प्रत्यय, विशेषण, पारिभाषिकता, नामकरण के माध्यम से। और जो अर्थ परिवर्तन होता है उसका कभी-कभी अर्थ का एलिवेशन हो जाता है, अर्थात अर्थ का मीनिंग और भी अच्छा हो जाता है, तो उसे हम लोग अर्थोत्कर्ष कहते हैं, एलिवेशन ऑफ मीनिंग। फिर उसके एग्जाम्पल। और कभी-कभी किसी शब्द के अर्थ में हीनता या छुटपन आ जाता है तो उसे हम लोग कहते हैं अर्थापकर्ष, अर्थात डेटेरियोरेशन इन मीनिंग, और उसके एग्जाम्पल और कुछ प्रश्नोत्तर भी हम लोग चर्चा में शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अर्थ परिवर्तन क्या है। देखिए, किसी शब्द के अर्थ में परिवर्तन हो जाना ही अर्थ परिवर्तन कहलाता है। यह परिवर्तन समय के साथ-साथ होता जाता है। इन कोर्स ऑफ टाइम शब्दों के अर्थ में परिवर्तन आता है। उदाहरण के तौर पर हम लोग यहाँ देखते हैं कि संस्कृत का एक शब्द है आकाशवाणी, ठीक है, तो संस्कृत में इसका अर्थ होता है देववाणी, अर्थात आकाश से देवतागण कुछ अनाउंसमेंट करते हैं, कुछ उद्घोषणा करते हैं, उसे हम लोग संस्कृत में आकाशवाणी कहते थे। लेकिन आज के दौर में आकाशवाणी का अर्थ परिवर्तन होकर हिंदी में रेडियो, जिसे हम लोग ए I R कहते हैं, ऑल इंडिया रेडियो हो गया है। तो देखिए, हम लोग अर्थ परिवर्तन हो गया है। इसके साथ एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए, संस्कृत का ही एक शब्द है जो है जंघ। संस्कृत में इसका अर्थ होता है पैर के उस भाग के लिए होता है जो घुटने से नीचे हो, अर्थात इस एरिया को संस्कृत में जंघ के रूप से जाना जाता है, इस एरिया को। लेकिन जैसे ही ये हिंदी में आता है और इसके रूप में थोड़ी सी तब्दीली या थोड़ा सा बदलाव आ जाता है तो ये शब्द हो जाता है जंघा, और इसका अर्थ हो जाता है कि घुटने से ऊपर वाले हिस्से को कहते हैं। अंग्रेजी में इसके लिए हम लोग थाई शब्द का प्रयोग करते हैं और हिंदी में जंघा या जांघ। याद कीजिए, भीम ने दुर्योधन की जांघ तोड़ी थी।
एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक शब्द है गंवार। पाली भाषा से प्राप्त शब्द ग्राम दोरकों से अनुमान लगता है कि ये जो शब्द है संस्कृत का ग्राम दारक रहा होगा, जिसका अर्थ होता है गांव में रहने वाला या गांव का लड़का अथवा गांव वाला, ठीक है। लेकिन जब हम लोग हिंदी की आधुनिक भाषाओं में इस शब्द को लाते हैं तो देखिए ये शब्द बन जाता है गंवार हिंदी में, और गयार बन जाता है बंगला में, और गमार बन जाता है गुजराती में। और इसी तरीके से अन्य भाषाओं में भी इसका रूप बदलता है और अंत में इसका अर्थ हो जाता है असभ्य, अनसिविलाइज्ड या मूर्ख, बेवकूफ़। और हम लोग कहते भी हैं गंवार हो क्या, अर्थात मूर्ख हो, असभ्य हो, लेकिन इसका मूल अर्थ क्या है? गांव का रहने वाला या गांव वाला या गांव का लड़का। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं तो अर्थ परिवर्तन होता है। अब हम लोग विचार करते हैं कि अर्थ परिवर्तन की दिशाएं क्या-क्या हैं। देखिए, अर्थ परिवर्तन की दिशाएं या अर्थ परिवर्तन किन-किन कारणों से होता है या इसके कितने प्रकार होते हैं, इस पर विचार करने वाले जो भाषा विज्ञान वेत्ता थे वो फ्रांस के थे और उनका नाम ब्रील था। इन्होंने ही तीन दिशाओं की खोज की थी या तीन दिशाओं का इन्होंने अवधारणा प्रस्तुत किया था। वो ये है अर्थ विस्तार, एक्सपेंशन ऑफ मीनिंग, अर्थात किसी भी शब्द के अर्थ का विस्तृत हो जाना। ठीक उसके ऑपोजिट होता है अर्थ संकोच, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मीनिंग, अर्थात किसी भी शब्द के अर्थ का एक संकुचित रूप, एक स्क्वीज्ड फॉर्म में आ जाना। और अर्थादेश, ट्रांसफरेंस ऑफ मीनिंग, अर्थात शब्द के अर्थ का कुछ और ही अर्थ निकलकर सामने आना। तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं अर्थ परिवर्तन के तीन प्रकार हैं या तीन दिशाएं हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं अर्थ विस्तार, एक्सपेंशन ऑफ मीनिंग। अर्थ विस्तार का अर्थ है अर्थ का सीमित, लिमिटेड क्षेत्र से निकलकर विस्तार पा जाना, अनलिमिटेड क्षेत्र में पहुंच जाना। उदाहरण के लिए हम लोग एक संस्कृत का शब्द लेते हैं जो है तैल। तैल का मूल अर्थ था तिल का तेल, किंतु तेल का प्रयोग अब सभी चीज़ों के तेल के लिए होता है, जैसे सरसों का तेल, मूंगफली का तेल, अलसी का तेल, आंवला का तेल, चमेली का तेल, नीम का तेल, नारियल का तेल, मछली का तेल और अंत में मिट्टी का तेल भी इसी से आ मिला। और यहाँ तक तो ठीक है, एक मुहावरा भी इससे बन गया। कैसे? मान लीजिए एक मालिक है, उसने अपने किसी नौकर को किसी काम में लगा दिया और उसका नौकर वो काम कड़ी धूप में कर रहा है, तो जैसे ही वो काम निपटा कर आएगा वो कहेगा, अरे मालिक ने तो मेरा तेल ही निकाल दिया। तो देखिए कैसे यहाँ पर अर्थ का विस्तार हो रहा है। उसी प्रकार एक दूसरा शब्द देखिए, प्रवीण।
ये संस्कृत का शब्द है प्रकृष्टो वीणायाम, अर्थात एक ऐसा व्यक्ति जो वीणा बजाने में कुशल हो, श्रेष्ठ हो, बहुत ही अच्छे तरीके से वीणा बजाता हो। लेकिन आज के युग में प्रवीण अर्थात किसी भी क्षेत्र में, जैसे वो खाना बनाने में प्रवीण है, वह बांसुरी बजाने में प्रवीण है, भले ही खाना बनाने वाले या बांसुरी बजाने वाले कभी भी वीणा छुए होंगे या नहीं इसकी तो गारंटी नहीं है, लेकिन फिर भी उनके लिए प्रवीण शब्द का प्रयोग किया जाने लगा है। साथ ही साथ आज के युग में कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी काम में दक्ष है या चतुर है तो उसे हम लोग प्रवीण कह देते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए कुशल, गवेषणा, गवाक्ष, निपुण, स्याही, गोष्ठ, महाराज, सब्ज, इतिश्री ऐसे शब्द हैं जिनके अर्थों में बहुत ही विस्तार हुआ। जैसे कुशल एक शब्द लीजिए, कुशल, तो कुश एक विशिष्ट प्रकार की घास होती है और ये बड़ी नुकीली होती है। तो घासों के बीच में से कुश के घास को बिना फाड़ लगाए, बिना उसमें चोट पहुंचाए और अपने आप को बचाते हुए कोई व्यक्ति जब कुश के घासों को निकालता है तो उसे ही हम लोग कहते हैं कुशल। लेकिन आज के युग में कोई भी व्यक्ति जो काम में अच्छा है तो हम लोग उसे कह देते हैं कुशल। उसी प्रकार एक शब्द है गवेषणा। पुराने ज़माने में जब गायें इधर उधर हो जाती थी या अपने मालिक के पास नहीं पहुंचती थी तो गायों की खोज के लिए लोग निकलते थे और कहते थे हम लोग गवेषणा पर निकले हैं, अर्थात गाय की खोज करने निकले हैं। लेकिन आज के युग में कोई वैज्ञानिक अगर किसी चीज़ का आविष्कार करता है या कोई खोज करता है तो उसे हम लोग कहते हैं गवेषणा। यहाँ तक कि कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशन है उनका नाम है गवेषणा केंद्र। गवाक्ष अर्थात गाय की आंख, लेकिन आज के युग में गवाक्ष कहने का मतलब हो गया खिड़की या झरोखा। अब देखिए निपुण, पुराने ज़माने में जब कोई व्यक्ति केवल पुण्य कमाता था या कुछ भी ऐसा कार्य करे जिससे उसे पुण्य की प्राप्ति हो तो हम लोग कहते थे अरे ये तो निपुण है। लेकिन आज के युग में कोई भी अच्छा काम कर रहा है या किसी भी फील्ड में या हुनर में वो श्रेष्ठ है तो हम लोग उसे कह देते हैं निपुण। उसी प्रकार देखिए स्याही, स्याही शब्द का अर्थ है स्याह अर्थात काला, लेकिन आजकल हर प्रकार की रोशनाई या मसी के लिए, रोशनाई याद रखिएगा, इंक का मूल नाम है रोशनाई या मसी।
आजकल हम लोग किसी भी रोशनाई या मसी के लिए स्याही का प्रयोग कर देते हैं, भले ही वो काली हो या ना हो, लाल हो तो भी स्याही, हरी हो तो भी स्याही, नीली हो तो भी स्याही। उसी प्रकार एक शब्द देखिए, गोष्ठ। गायों के रहने के स्थान को गौशाला या गोष्ठ कहते थे, किंतु अब उसमें भैंस भी बंधे, बकरी भी बंधे, बैल भी बंधे, फिर भी उसे गौशाला ही कहते हैं। इसी प्रकार ले लीजिए महाराज। महाराज मतलब राजाओं के राजा, महाराज। लेकिन आजकल हम लोग किसी भी भद्र पुरुष को महाराज कहते हैं और कहीं-कहीं तो रसोइये के लिए जो कुक होते हैं उनके लिए भी महाराज शब्द का प्रयोग किया जाता है। एक शब्द और लीजिए, यह है सब्ज, और सब्ज का मतलब होता है हरा, ग्रीन। और सब्ज शब्द का प्रयोग अब सब्जी के लिए किया जाने लगा है, लेकिन पहले हरी हरी भिंडियों के लिए, पालक साग के लिए सब्जी का प्रयोग किया जाता था। लेकिन आजकल तो लाल लाल टमाटर और गाजर और सफ़ेद मूली और नीले बैंगन के लिए भी सब्जी का प्रयोग किया जाता है। उसी के बाद देखिए एक शब्द है इतिश्री। इतिश्री कहने का मतलब हुआ जब भी कोई किताब समाप्त होती थी तो लेखक किताब की समाप्ति पर कुछ इतिश्री अर्थात पुष्पिका लिखते थे। पुष्पिका, ये देखिए ऐसे लिखते हैं पुष्पिका। किताब का अगर पहला खंड समाप्त हुआ है तो किताब के अंतिम में कुछ ऐसा लिख देंगे जिससे पाठकों को पता चले कि पहला खंड समाप्त हुआ, अगला खंड आएगा। ठीक है, तो इति श्री और ये समाप्तम, और इसके बीच कुछ भी लिखा जाता था। तो अब इति श्री का अर्थ हो गया किसी भी चीज़ की समाप्ति, लेकिन पहले इति श्री कहने का मतलब होता था किसी किताब की समाप्ति पर लिखा जाने वाला वाक्य। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि अर्थ का विस्तार हो रहा है। अब हम लोग आ जाते हैं अर्थ संकोच पर। यह अर्थ विस्तार का ठीक उल्टा है। अर्थ संकोच प्रायः देखा जाता है कि कोई शब्द विस्तृत अर्थ का वाचक था, अर्थात उससे विस्तृत अर्थ का बोध होता था, किंतु बाद में वह सीमित अर्थ में प्रयुक्त होने लगता है। व्युत्पत्ति या ओरिजिनेशन के आधार पर उसे विस्तृत अर्थ का वाचक होना चाहिए, किंतु उसका प्रयोग सीमित अर्थ में होने लगा है। अर्थ परिवर्तन की इस दिशा को अर्थ संकोच कहते हैं और अंग्रेजी में इसे कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मीनिंग कहते हैं। अर्थ संकोच के एग्जाम्पल देखिए। एक शब्द है मृग। नॉर्मली मृग का मतलब होता है डियर, आज के सेंस में हिरण। लेकिन पहले मृग कहने का मतलब होता है किसी भी प्रकार के जंगली जानवर को जो जंगल में रहते थे उसे मृग कहा जाता था। लेकिन आजकल मृग पशु विशेष के लिए रूढ़ हो गया है और वो है हिरण। उसी प्रकार देखिए पंकज।
पंक प्लस ज, पंक का मतलब होता है कीचड़ और ज का मतलब होता है जन्म लेना, ठीक है। तो कीचड़ में जो जन्म लेता है उसे ही हम लोग पंकज कहते हैं। लेकिन आज के युग में पंकज कहने का मतलब हुआ कमल, क्योंकि कमल भी कीचड़ में ही जन्म लेता है और अब ये पंकज कमल शब्द के लिए रूढ़ हो गया है। उसी प्रकार एक और एग्जाम्पल देखते हैं, ये है वेदना का अर्थ जो है वो सुख और दुख दोनों के अनुभव के लिए होता था, लेकिन अब केवल दुख के अनुभव के लिए ही वेदना का प्रयोग किया जाता है। लेकिन संस्कृत के कुछ शास्त्रों में, कुछ रचनाओं में हम लोगों को वेदना का प्रयोग सुख की अनुभूति के रूप में भी प्राप्त होती है। उसी प्रकार देखिए यहाँ एक शब्द है मंदिर। पहले मंदिर मतलब कोई भी बड़ा भवन, जैसे ये देखिए ये राष्ट्रपति भवन है, तो ये भी मंदिर के सेंस में आएगा। विद्या मंदिर अर्थात एक ऐसा भवन जो बहुत बड़ा है, वो भी मंदिर कहलाता था, लेकिन आजकल मंदिर कहने का मतलब हो गया है देवालय। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि अर्थ का संकुचन हो रहा है और अर्थ के संकुचन में कुछ-कुछ तत्व भी काम में आते हैं, जैसे सामासिक पद्धति से भी अर्थ का संकुचन होता है। कैसे? यहाँ देखिए अर्थ संकोच में समास की क्या भूमिका है। देखिए नीलांबर, तो नीला जो है वो एक रंग है और अंबर जो है वो एक कपड़ा है, तो नीलांबर अर्थात कोई भी नीला कपड़ा या कोई भी व्यक्ति जब नीला कपड़ा पहन लेता है तो हम लोग उसे कहते हैं नीलांबर। लेकिन ये बलराम के लिए ही केवल प्रयुक्त होता है, कृष्ण के बड़े भाई दाऊ। पीताम्बर उसी प्रकार श्री कृष्ण के लिए दशानन, दस सिर हैं जिसके, तो ये तो रावण के लिए है, समझ में आएगा। लेकिन गजबदन देखिए, मान लीजिए अगर किसी का शरीर बहुत ही हट्टा तगड़ा है या बहुत ही भीमकाय है, बड़ा है, तो उसे हम लोग गजबदन कह सकते हैं। लेकिन अब ये गणेश के लिए रूढ़ हो गया है, उसी प्रकार पुरारी शिव के लिए। तो बहुव्रीहि समास के कारण भी संकुचित अर्थ के वाचक हो जाते हैं कुछ शब्द। अब हम लोग आ जाते हैं उपसर्ग पर। उपसर्ग को हम लोग अंग्रेजी में प्रीफिक्स कहते हैं। प्रीफिक्स तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका अर्थ तो एक ही होता है, लेकिन उसके पहले कुछ प्रीफिक्स लगाकर हम लोग उस शब्द को और भी संकुचित कर देते हैं। जैसे एक शब्द लेते हैं हार, तो इसका तो अगर हम लोग देख लिए तो क्रिया का मूल रूप हारना भी हो सकता है और एक माला भी हो सकता है। लेकिन जैसे ही हम लोग इस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग करते हैं तो ये एक पर्टिकुलर अर्थ को लेकर संकुचित हो जाता है, जैसे विहार, प्रहार, उपहार, संहार आदि। इसी तरीके से एक योग शब्द है।
ठीक है, योग के बहुत अर्थ होते हैं, लेकिन अगर हम लोग संयोग, कोइंसिडेंट, वियोग, बिछड़ाव, उपयोग, यूटिलिटी, आयोग, कमीशन, प्रयोग, यूज, उसी प्रकार देखिए एक शब्द है कार, ठीक है, करने वाला, कार। लेकिन अगर इसी के आगे हम लोग देखिए आकार अर्थात शेप, प्रकार अर्थात टाइप्स, विकार अर्थात प्रॉब्लम, संस्कार अर्थात कल्चर, प्रतिकार अर्थात लड़ाई के बदले लड़ाई करना, प्रतिकार, विरोध करना। तो उपसर्ग के प्रयोग से भी हम लोग देख रहे हैं कि अर्थ का संकुचन हो रहा है। अब उपसर्ग आ गया है तो प्रत्यय भी आएगा। ये देख लीजिए प्रत्यय, प्रत्यय को हम लोग कहते हैं अंग्रेजी में सफिक्स, और ये जो सफिक्स है ये भी अर्थ के संकुचन में एक अहम भूमिका निभाता है। देखिए प्रत्यय लगाने से भी अर्थ संकोच होता है। जैसे कुटी, किसी भी प्रकार की कुटी, लेकिन कुटीर बोलते हैं तो देखिए कुटीर उद्योग। उसी प्रकार बाग, लेकिन जब हम लोग बगीचा बोल देते हैं तो एक निश्चित एरिया को बताता है जिसमें कुछ कुछ फूल उगे हों। देख अर्थात एक ऐसा बर्तन जिसका मुंह बहुत बड़ा हो, ठीक है, लेकिन देगचा कह देते हैं तो एक विशेष प्रकार की ही बर्तन का हम लोगों को बोध होता है, ठीक है। तो प्रत्यय के प्रयोग से भी हम लोग देखते हैं अर्थ का संकुचन हो रहा है। उसके बाद आ जाते हैं विशेषण, जिसे हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं एडजेक्टिव। देखिए जन का अर्थ है लोग, लेकिन इस जन शब्द में जब हम लोग दुर या सत का विशेषण लग जाता है तो क्या हो जाता है, दुर्जन या सज्जन। तो शब्द जो बना ये विशेष शब्द का वाचक हो गया। उसी प्रकार देखिए एक शब्द है कमल, किसी भी प्रकार का कमल, चाहे वो लाल कमल हो, नील कमल हो या गुलाबी कमल हो, येलो कमल हो, वाइट कमल हो, लेकिन कमल। लेकिन जैसे ही हम लोग इसमें विशेषण लगा देते हैं नील कमल, श्वेत कमल, रक्त कमल, तो ये क्या होता है, पर्टिकुलर बन जाता है, विशेष बन जाता है, जिससे अर्थ का संकुचन हो जाता है। अब हम लोग आ जाते हैं पारिभाषिकता पर। देखिए जब हम लोग किसी शब्द को पारिभाषिक रूप दे देते हैं तो उससे भी अर्थ का संकुचन होता है। कैसे? देखिए यहाँ एक शब्द है संत, तो संत शब्द का अर्थ बहुत व्यापक है, किंतु हिंदी साहित्य के निर्गुण काव्य धारा के संत कवियों के संदर्भ में संत क्या हो गया, अपने विस्तृत अर्थ से संकुचित अर्थ में प्रयोग होने लगा। इसी तरह आप यहाँ देखिए एक शब्द है रस, बहुत रस का मतलब आनंद होता है, रस का मतलब स्वरस होता है, आंवले का स्वरस, रस का मतलब होता है काव्य का रस, आपकी बातों से बड़ा रस टपकता है अर्थात आनंद, तो रस का बहुत अर्थ है। लेकिन अगर हम लोग बोलेंगे काव्य शास्त्र में प्रयोग होने पर वह एक संकुचित अर्थ का द्योतक हो जाता है। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं पारिभाषिकता से भी अर्थ का संकुचन होता है। अब हम लोग आ जाते हैं नामकरण पर। देखिए नामकरण, मान लीजिए किसी बच्चे का नाम रख दिया गया मानव, तो वो हो गया अर्थ का संकुचन। जबकि मानव कहने का मतलब हुआ मनु के जितने भी पुत्र हैं वो मानव, उसी प्रकार दनु के जितने भी पुत्र हैं दानव। गौरी, अशोक, हिमालय, बर्फ़ का कहीं भी जमावड़ा आप देखेंगे या कहीं भी बर्फ़ बहुत होगी तो आप उसे हिमालय कह सकते हैं, लेकिन हिमालय पर्वत विशेष के लिए हो गया है। उसी प्रकार देखिए कृष्ण, कृष्ण का मतलब होता है काला, लेकिन जब हम लोग किसी व्यक्ति का नाम रख देते हैं कृष्ण तो अर्थ का संकुचन हो गया। तो नामकरण से भी हम लोग देखते हैं कि अर्थ का संकुचन हो रहा है। अब हम लोग आ जाते हैं अर्थादेश पर। ये अर्थ परिवर्तन की तीसरी दिशा है, अर्थादेश। देखिए आदेश का मतलब होता है नॉर्मली ऑर्डर, है ना, आदेश का मतलब होता है ऑर्डर, लेकिन आदेश का एक और अर्थ होता है जिसे हम लोग कहते हैं परिवर्तन, चेंज। अर्थादेश में अर्थ का विस्तार या संकुचन नहीं होता, बल्कि अर्थ बिल्कुल बदल जाता है। अर्थात पहले वह शब्द किसी दूसरे अर्थ का वाचक था, किंतु बाद में दूसरे अर्थ का वाचक बन गया। अर्थात पहले मूलतः वो कुछ और शब्द को प्रस्तुत करता था और बीतते हुए समय क्रम में अब वो किसी अन्य शब्द को प्रस्तुत करता है। उदाहरण के तौर पर देखिए, असुर, तो वेदों में असुर का मतलब होता था देवता, ठीक है, लेकिन बदलते क्रम में अब असुर का मतलब होने लगा है राक्षस। उसी प्रकार आकाशवाणी तो हम लोगों ने पहले ही स्लाइड में देख लिया। उसके बाद है साहस। तो साहस शब्द का अर्थ पहले होता था चोरी करना या डाका डालना या व्यभिचार करना या बुरे काम करना, उसका अर्थ होता था साहस। लेकिन अब देखिए साहस, किसी भी अच्छे कार्य को करने में अगर हम लोग अपनी ऊर्जा दिखा रहे हैं तो हम उसे साहस का नाम देते हैं। तटस्थ, तो पुराने ज़माने में जो तट के किनारे अर्थात बैंक, ठीक है ना, जो तट के किनारे रहा करते थे उसे हम लोग तटस्थ कहते थे। लेकिन आज के सेंस में तटस्थ का मतलब हुआ जो किसी के साथ नहीं है, इंडिपेंडेंट है, किसी का पक्ष नहीं लेता, वो तटस्थ। तिलांजलि देना, पहले मूलतः किसी की मृत्यु के बाद हाथ में तिल और पानी लेकर मृतक के नाम पर देना तिलांजलि कहलाता था, लेकिन अब तिलांजलि देना मतलब छोड़ देना। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये पांच शब्दों को देखा। ये पांच शब्द पहले किसी और अर्थ के वाचक थे और अब किसी और अर्थ के वाचक हो चुके हैं। ये कहलाता है अर्थादेश, ट्रांसफरेंस ऑफ मीनिंग। अब हम लोग आ जाते हैं अर्थोत्कर्ष पर। देखिए, एलिवेशन ऑफ मीनिंग, जब शब्दों में अर्थ परिवर्तन से अर्थ में उत्कर्ष आता है, अर्थात अर्थ का प्रमोशन हो जाता है या अर्थ में गुणवत्ता बढ़ जाती है, तो उसे हम लोग अर्थोत्कर्ष कहते हैं, अर्थात अर्थ प्लस उत्कर्ष।
अर्थोत्कर्ष कहते हैं। ठीक है, और इसके कुछ हम लोग उदाहरण देख लेते हैं। देखिए, मुग्ध एक शब्द है, मुग्ध। मुग्ध शब्द पहले मूर्ख, फूल, फूल के अर्थ में था, अब अच्छे अर्थ में है, मोहित होना के रूप में प्रयुक्त होता है। बोपदेव एक ऐसे छात्र थे जो बचपन में बड़े मूढ़ थे, वो समझ नहीं पाते थे, लेकिन आपने सुना होगा करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। ये बात बोपदेव के जहन में बहुत अच्छे से बैठ गई और फिर वो बहुत ही अच्छा, बहुत ही तेज छात्र बनता है और उसने एक व्याकरण की पुस्तक लिखी और उसका नाम रख दिया मुग्ध बोध। अर्थात उन्होंने एक ऐसी व्याकरण पुस्तक की रचना की जो मूढ़ को भी, बेवकूफ़ को भी, मूर्खों को भी व्याकरण का बोध करा दे। इसीलिए उन्होंने उसका नाम रखा था मुग्ध बोध। लेकिन अब मुग्ध का क्या अर्थ है? अब मुग्ध का अर्थ है मोहित हो जाना। ठीक उसी प्रकार देखिए अर्थोत्कर्ष का एक दूसरा एग्जाम्पल साहस, जो हम लोगों ने पहले डिस्कस किया, इसका अर्थ होता था डाका डालना, चोरी करना या व्यभिचार करना। लेकिन अब उत्साहयुक्त कार्य, किसी भी प्रकार का उत्साहयुक्त कार्य साहस कहलाता है। कर्पट, देखिए कर्पट शब्द संस्कृत का है और इसका अर्थ होता था फटे चीथड़े कपड़े, लेकिन अब कर्पट अर्थात नॉर्मल कपड़ा। पहले फटे चीथड़े कपड़ों के लिए कर्पट का प्रयोग किया जाता था, लेकिन अब कर्पट मतलब नॉर्मल कपड़ा। उसी प्रकार देखिए गोष्ठ, गोष्ठी गोष्ठ शब्द से बना है और इसका अर्थ होता है गौशाला, अर्थात गायों के रहने का स्थान। किंतु अब गोष्ठ शब्द से बना गोष्ठी शब्द सभ्य समाज की सभा के लिए प्रयुक्त होते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं सभ्य। नॉर्मली हम लोग सभ्य को सिविलाइज्ड कहते हैं, सिविलाइज्ड, ठीक है। सिविलाइज्ड शब्द का अर्थ पहले सभा योग्य या सभा में बैठने योग्य होता था, लेकिन अब एक प्रशंसा सूचक शब्द है, आप सभ्य इंसान हैं, ठीक है। लेकिन पहले क्या होता था कि सभा में बैठने योग्य या सभा के योग्य है या नहीं, उसको सभ्य कहते थे। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा अर्थोत्कर्ष के पांच एग्जाम्पल। अब हम लोग आ जाते हैं अर्थापकर्ष पर। देखिए डिटेरियोरेशन ऑफ मीनिंग, अर्था अपकर्ष मतलब अर्थ धन अपकर्ष। अपकर्ष कहने का मतलब है डिमोशन या डिग्रेडेशन। अर्थ परिवर्तन से कुछ शब्दों के अर्थ में हीनता, निकृष्टता या अपकर्ष हो जाता है, इसी को अर्थापकर्ष कहते हैं। उदाहरण के तौर पर हम लोग यहाँ इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। ये रहे इसके कुछ एग्जाम्पल्स अर्थापकर्ष। जैसे ये जो भद्दा शब्द है ना, भद्दा, ये शब्द भद्र से बना है।
भद्र, जिसका अर्थ है भला, ठीक है, लेकिन अब यह बुरे के सेंस में आता है। भद्दा, अगली, यहाँ देख रहे हैं बड़ा अगली दिख रहा है ये। तो भद्दा बनता तो है भद्र से, लेकिन इसका प्रयोग अब बुरे के सेंस में होने लगा। अह, भद्दा दिख रहा है, बेकार दिख रहा है, लेकिन भद्दा का मूल अर्थ क्या होगा? अच्छा। उसी प्रकार एक और एग्जाम्पल देखिए, शौच। तो शौच शब्द जो निर्मित हुआ है वो सूची शब्द से हुआ है, और सूची शब्द का अर्थ होता है पवित्र, और शौच शब्द का अर्थ होता है पवित्र कार्य के लिए किया जाने वाला कुछ या पवित्र कार्य के लिए प्रयुक्त, लेकिन अब मल त्याग करने के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है शौच का। उसी प्रकार देखिए एक शब्द है पुंगव। पुंगव, पुंगव का मूल अर्थ था श्रेष्ठ, अच्छा, लेकिन अब उसी से बन गया पुंगा अर्थात मूर्ख। उसी प्रकार देखिए एक शब्द था हरिजन। हरिजन का मूल अर्थ होता था भक्त, लेकिन अब हरिजन कहने का मतलब है अछूत। अब और एक एग्जाम्पल देखिए, वज्रवतुक। वज्रवतुक कहने का मतलब हो गया पक्का ब्रह्मचारी, अब बजरबट्टू अर्थात मूर्ख। उसी प्रकार जैन साधुओं के लिए आदर के साथ प्रयुक्त शब्द नग्न लुंचित, लेकिन अब इसी का ही बदला रूप है नंगा लुच्चा। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा अर्थापकर्ष कैसे होता है, डिटेरियोरेशन ऑफ मीनिंग कैसे होता है। अब हम लोग आज आते हैं इसके कुछ लघुत्तरीय प्रश्नों पर। तो कुछ ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और अगर दीर्घ प्रश्नों की बात करें तो कुछ इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। मेरा ये मानना है कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से बहुत लाभ पाएंगे। हम लोग पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।